इस वीचारे बड़ी कबर बटालक से धरने पर बैठे अनदाता, जी हां जो किसान हैं वो धरने पर बैठे हैं, दूसरे दिन भी किसानों का धरना जारी है, बता दें आपको ये स्वक्त की बड़ी कबर आ रही है, अपने मागों को लेकर सडक पर डटे हुए हैं किसान, तो खाने पीने के पुक्ता प्रबंध जो हैं वो यहां पर किये गए हैं अर्ण दाता किसान जो हैं वो धरने पर बैटे हैं ये इस वक्ती बड़ी खबर आपको बता दें तो दूसरे दिन भी किसानों का धरना लगातार जारी है ये इस वक्ती बड़ी खबर अपने बागों को लेकर सड़क पर ढटे हुए हैं किसान जी आप देख सकते हैं जो किसान है वो सड़कों पर ढटे हुए हैं धरनासल पर खाने पीने के पुक्ता प्रबंध तक किये गए इस तरफ से आपको हम तस्व मेरे दिखा रहे हैं गन्ले के बकाया राशी को लेकर प्रदरश्चन जो हैं वो यहां पर किया जारा है किसानों दोरा और तस्व मापको दिखा रहे हैं किसानों ने ससर्थ जाम करके धरने पर एक साथ बैटे हैं नब्वे गाहों की ग्रामीन बताला से बड़ी खबार धरने पर बैठे अन्डाता जी यहां धरने पर अन्डाता जो हैं वो यहां पर बैटे हुए है बोपाल सेंग संबता माख्री reflex साज जड़ गए हैं जण ज淫ार है वो लगातार जारी है अभी क्या कुछ जानकारी आपके पास अजी मैं आपको बताना चाहूंगा के जो किसानों की अपनी मांगों को लेकर धर्णा पर दर्शन है वो अभी दिन रात का जो है वो जारी है और आज कल रात को भी बैठे रहे हैं धरने पर और आज भी वहीं उसी सड़क्ची उपर दिलवाई जाए और साथ ही जो पंजाब सरकार ने कहा था कि 25 रुपई फी कुछ गन्ये के ओपर किसान को दिया जाएगा तो उसके करीब 11 क्रोड के जो राशी बनती है वो भी हमें दी जाए तो कहीना कहीना है कि पहले भी कई बार हम परशाचन को जे आवाज पहुचाच पहुच रही हैं इनके साथ बैठने के लिए इस देशने पर देशने में तो आज काफी बड़ी पदात में किसान जहां पर मुजूद रहेंगे और आपको साथ ही बताना चाहूँगा कि आज से किसानों किसान जो है वो भूख हरताल पर भी बैठेंगे और अगर आज सामस किसान यहां पर बैठे हुए हैं और इनका कैना इनके मांगे जब तक नहीं मानी जाएंगे तब तक यह ऐसे दरने पर बैठेंगे तो बातचीत करने की कोश्रीशन से की गई है पर साश्वन की जाने जाने तो इस धरने पर दर्शन को शुरू करने से पहले इन्होंने इस तरीक ते काल से यहां पर धरने पर बैठ चुके हो और आप इनका कहना है कि जब तक हमारी मांगें नहीं मानी जाएंगी तब तक धरना पर दर्शन हमारा ऐसे ही जारी जाएगा और प्रशाश्निक अधिकारी के इलावा चाहे कोई राजी नेता हो कोई भी जहां तक न प्रशाश्निक अधिकारी को इनका पता है लेकिन जहां पर अभी तक कोई नहीं पहुंचा इनके वाद सुनने के लिए